तो फाइनली आपका एक बार फिर से स्वागत है और काफी कमाल की वीडियो के अंदर। और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ Realme 12 Pro Plus 5G smartphone का कैमरा टेस्ट। मैंने कुछ ही दिनों पहले इसका एक डिटेल रिव्यू किया था, अगर आपने नहीं देखा तो वो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और वहां पर कुछ दोस्तों ने कहा था कि भाई इसका जो कैमरा है ना उसके बारे में यार थोड़ा डिटेल में बताओ कि कैमरा क्वालिटी हमें रियली में कैसी अच्छी मिलती है, वीडियो क्वालिटी कैसी देखने मिल जाती है, पोर्ट्रेट इमेजेस कैसे मिलती है। तो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड वीडियो को एंड तक देखना। और एक चीज और मैं आपको पहले ही बता दूं भाई, ये हम पहली बार कर रहे हैं, I mean जो कैमरा टेस्ट कर रहे हैं वो पहली बार कर रहे हैं, इससे पहले हमने कभी कैमरा टेस्ट नहीं किया किसी भी स्मार्टफोन का। तो अगर हमसे कोई गलती हो जाती है या कुछ चीज़ें रह जाती है तो भाई ज़्यादा दिल पर मत लेना, कमेंट बॉक्स में आप बता देना, मैं आपके क्वेश्चंस का जवाब भी दे दूंगा। और आगे से क्या होगा हम उनको थोड़ा ध्यान में भी रखेंगे कि भाई हाँ क्या कुछ हमें देखना चाहिए। तो सबसे पहले मैं फीचर्स की बात कर लेता हूँ। फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल ए कैमरा है, प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, जहाँ पर सोनी का I M X eight nine zero sensor देखने में जाता है। 64 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस देखने में जाता है और वहाँ पर थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम मिल जाता है। एट मेगापिक्सल थर्ड लेंस है, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर आप कर सकते हो थर्टी एफ पी एस में एंड टेन एटी पी में आप जो thirty sixty and one twenty F P S में कर सकते हो एंड थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी देखने जाते हो। और बाकी कैमरा फीचर आप हमारे डिस्प्ले पर भी देख रहे हो, आपको बहुत सारे कैमरा फीचर हैं जो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए अभी मैं आपको इसके कुछ कैमरा सैंपल्स हैं दिखा देता हूँ कि कैमरा क्वालिटी आपको कैसी देखने को मिलती है। तो आप सिंपल पहले तो आप ये नॉर्मल कैमरा सैंपल्स देख सकते हो जो कि हमने सिंपल कैमरा से यहाँ पर शूट की है। और यहाँ पर आप देखोगे जो कैमरा क्वालिटी हमें देखने मिलती है वो काफी अच्छी देखने मिल जाती है। जो पिक्चर में हमें कलर्स देखने को मिलते हैं वो हमें काफी अच्छे देखने मिलते हैं। मुझे एक चीज यहाँ पर अच्छी लगी कि यहाँ पर ये ओवर कॉन्ट्रास्ट ही हमें देखने को नहीं मिलते। काफी बार क्या होता है, काफी सारे स्मार्टफोन में हमने देखा कि जो फोटोज होती हैं ओवर कॉन्ट्रास्टी होकर आती हैं, जो कलर्स हैं कुछ ज्यादा ही हमें होकर वहां पर मिलते हैं। तो वो चीज मुझे यहाँ पर देखने को नहीं मिली। नेचुरल कलर यहाँ पर रखने की कोशिश की है रियलमी ने, जो कि मुझे काफी अच्छी लगी। हाँ, एक चीज है जो यहाँ पर अल्ट्रा वाइड लेंस है वो मुझे इतना कुछ खास देखने को नहीं मिला। वहां पर कैमरा क्वालिटी है डे लाइट में आपको अच्छी देखने को मिल जाती है, लेकिन लो लाइट की इमेजेस अगर आप देखोगे तो वहां पर आपको इजीली पता चल जाएगा कि हाँ भाई जो अल्ट्रा वाइड इमेजेस है ना वो हमें यहाँ पर इतने कुछ खास देखने को नहीं मिलती। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ इसके सेल्फी कैमरा की, तो नो डाउट यार सेल्फी कैमरा भी हमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। आप हमारे डिस्प्ले पर कुछ सेल्फी के भी सैंपल्स देख सकते हो और ये बिल्कुल लो लाइट में मैंने खींचे हैं जानबूझकर, ताकि क्वालिटी का यहाँ पर अच्छी तरह से पता चल जाए। और यहाँ पर भी आप देखोगे तो फोटोज वगैरह वो फटते नहीं है, नॉइजी इमेजेस देखने को नहीं मिलती है, क्वालिटी होती है हमें काफी अच्छी देखने को मिल सकती है। और ये हमारे एमडी भाई है, आप जानते भी होंगे, इनकी भी यहाँ पर आप देख सकते हो जो पिक्चर्स होती हैं वो काफी अच्छी हमें निकल कर आती हुई देखने को मिली है। और यहाँ पर एक चीज और मैं आपको बता दूं, हमने यहाँ पर बीच में आपको पोर्ट्रेट शॉट्स भी दिखाए थे, जो पोर्ट्रेट इमेजेस भी निकल कर आती है, जो एज डिटेक्शन आपको देखने को मिलता है वो यहाँ पर मुझे काफी अच्छा लगा। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बता था, कुछ स्मार्टफोन हमने पहले भी रिव्यू किए थे, वहां पर जो एज डिटेक्शन है ना वो इतना कुछ खास हमें देखने को नहीं मिला था। बाकी लो लाइट इमेजेस भी यहाँ पर आप देखोगे तो वहां पर भी जो स्मार्टफोन का कैमरा है बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है और बेहतरीन तरीके से हमें पिक्चर क्वालिटी दे रहा है। अभी एक चीज मैं आपको बता दूं, वन ट्वेंटी जूम, जो कि मैंने आपको रिव्यू के अंदर भी बताया था। और इसकी मैं एक इमेज क्वालिटी आपको दिखाऊंगा, जो मून की जो सबसे ज्यादा हाइप होती है ना वन ट्वेंटी एक्स जूम, वो उसकी मून वाली इमेजेस से होती है। तो वहां पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस स्मार्टफोन की मून वाली इमेजेस, जहां पर मैं आपको स्टार्टिंग से लेकर वन ट्वेंटी एक्स जूम तक दिखाऊंगा। तो आप हमारे डिस्प्ले पर कुछ कैमरा सैंपल्स है ये देख सकते हो, जहां पर हम स्टार्टिंग से कर रहे हैं और वन बाय वन थोड़ा थोड़ा जूम करके आपको वन ट्वेंटी एक्स तक लेकर दिखाएंगे कि क्या वो एक अच्छी इमेज क्वालिटी यहाँ पर प्रोवाइड करवाता है यानी। और हाँ, इसमें आप इजीली देखोगे ना तो सीधा सीधा पता चल रहा है कि हाँ यहाँ पर भी एआई का यूज हो रहा है, आई मीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कर रहा है रियलमी। प्रॉपर ऐसा नहीं है कि ओरिजिनल वैसा ही हमें क्लिक करके दे रहा है, नहीं, एआई का जरूर यहाँ पर यूज किया गया है और थोड़ी ही ऑप्टिमाइज करके यहाँ पर इमेजेस को दिखा रहा है। लेकिन काफी सारे दोस्त कह रहे थे कि यहाँ पर ये एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा को डायरेक्टली टक्कर दे रहा है वन ट्वेंटी एक्स जूम में। देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इन दोनों ही स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी में स्पेशली वन ट्वेंटी एक्स जूम की बात को तो वहां पर काफी बड़ा डिफरेंस देखने को जाता है। तो चलिए अभी मैं आपको एक छोटी ही इसकी वीडियो क्वालिटी भी दिखा देता हूँ कि वीडियो में आपको कैसी क्वालिटी देखने को मिलती है, क्या स्टेबलाइजेशन मिलती है या नहीं मिलती है। तो यहाँ पर आपको पहले ही बताया था फोर के वीडियो में थर्टी एफ पी एस की मिल जाती है एंड सेल्फी में यहाँ पर आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल की मिल जाती है टेन एटी पी में। तो यहाँ पर अगर आप सेल्फी की वीडियो क्वालिटी देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा थोड़ा स्टेबलाइजेशन का इशू आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आप रियर कैमरा की वीडियो क्वालिटी का देखोगे तो यहाँ पर जो वीडियोज है आपको अच्छी स्टेबल देखने को मिल जाती है। तो मैं कहूँगा अगर आप व्लॉगिंग वगैरह के लिए चाहते थे या सेल्फी कैमरा के लिए चाहते थे, क्योंकि काफ़ी सारे दोस्तों के वहाँ पर कमेंट्स आए थे कि भाई हम व्लॉगिंग के लिए चाहते हैं कैमरा, तो देखो अगर आप सेल्फी कैमरा ज़्यादा यूज़ करोगे ना तो मैं आपको ये स्मार्टफोन रिकमेंड नहीं करूंगा। वैसे देखो क्वालिटी वाइज कोई भी इशू हमें देखने को नहीं मिलता, लेकिन अगर मैं बात करूँ वीडियो क्वालिटी की तो वहाँ पर थोड़ा अनस्टेबल हमें वीडियो क्वालिटी देखने मिलती है। लेकिन अगर मैं रियर कैमरा की बात करूँ तो वहाँ पर अच्छी खासी स्टेबल वीडियो क्वालिटी हमें देखने को मिल जाती है। अदरवाइज मुझे वीडियो में कोई भी ज़्यादा ऐसा बड़ा इशू देखने को नहीं मिला कि भाई यहाँ पर कलर्स के इशू देखने को मिलते हैं या भाई अगर हम मूवमेंट करते हैं तो भाई वहाँ पर मैनेज करने में यहाँ पर कोई भी इशू ले रहा है। देखो ऐसा मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। अदरवाइज मुझे कैमरा के मामले में realme 12 Pro Plus काफ़ी बेहतरीन स्मार्टफोन लगा। चाहे दोस्तों डे लाइट की बात करूँ, लो लाइट की बात करूँ, दोनों ही कंडीशन में काफ़ी अच्छी खासी इमेजेस दे रहा है। हाँ बस अल्ट्रा वाइड जो कैमरा है भाई वो थोड़ी ही आपको गड़बड़ कर देता है। अगर आप अल्ट्रा वाइड अल्ट्रा वाइड कैमरा से इमेजेस क्लिक करोगे तो देखो डे लाइट में थोड़ी अच्छी इमेजेस जरूर दे देगा, लेकिन लो लाइट की बात करूँ तो वहाँ पर इतनी कुछ खास हमें इमेजेस देखने को नहीं मिलेंगी। और अदरवाइज मैं बात करूँ फिफ्टी मेगा पिक्सल कैमरा की या सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल कैमरा की, तो वो हमें यहाँ पर काफ़ी अच्छी इमेजेस यहाँ पर निकाल के दे रहा है। तो ओवरऑल अगर मैं कंक्लूजन पर आता हूँ, देखो भाई अगर आप व्लॉगिंग के लिए चाहते थे, सेल्फी कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते थे, तो मैं आपको बिल्कुल भी स्मार्टफोन रिकमेंड नहीं करूंगा। दूसरी, अगर आपको अल्ट्रा वाइड इमेजेस चाहिए थी तो वहां पर मैं कहूंगा लो लाइट में थोड़ी ही यहाँ पर ही गड़बड़ कर देता है। अदरवाइज जो डे लाइट है वहाँ पर अच्छा है। इसके अलावा अगर आपको दोस्तों रियर कैमरा से फोटोज क्लिक करनी है, भाई काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन और मैं कहूँगा भाई इस प्राइसिंग में बेहतरीन कैमरा स्मार्टफोन में से एक है। रियर कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड करनी है, काफ़ी अच्छी वीडियो रिकॉर्ड ये करके देता है। तो ये था दोस्तों एक छोटा camera test Realme 12 Pro Plus 5G smartphone का। मैंने अपना एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर शेयर करने की कोशिश की और जैसा कि भाई मैंने शुरुआत में बताया था, हमने फर्स्ट टाइम जो इसका कैमरा टेस्ट किया है तो अभी तक हमने किसी भी स्मार्टफोन में ऐसा कैमरा टेस्ट नहीं किया था, तो ज़्यादा कुछ नॉलेज नहीं है इस चीज़ के बारे में। तो अगर आपसे कुछ रह गया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता देना, आगे से कोशिश करेंगे हम उस चीज़ को भी इस वीडियो में लेकर आने की। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।